स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल स्टडी विद मोटिवेशन में। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं UP triple S C लेखपाल भर्ती के बारे में, जिसकी मुख्य परीक्षा की जो संशोधित कट ऑफ है वो जारी कर दी गई है, आपको पता ही है। तो अब संभावित जो फाइनल कट ऑफ है वो क्या रहने वाली है, इस पर हम बात करेंगे। पंद्रह सौ छियानवे अभ्यर्थी जो सेलेक्ट हुए हैं डीवी के लिए, जो आपका संशोधित कट ऑफ जारी हुई है उसमें, तो क्या उनका फाइनल सिलेक्शन हो सकता है कि नहीं, इस बारे में भी बात करेंगे। तो डीवी कराते कराने जाते समय इस महत्वपूर्ण दस्तावेज़ को ले जाना ना भूलें। तो जो पंद्रह सौ छियानवे अभ्यर्थी हैं तो उनको एक महत्वपूर्ण दस्तावेज़ ले जाना है जो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो मुख्य परीक्षा की संशोधित कट ऑफ जारी की गई है तो उसके बाद अब संभावित जो फाइनल कट ऑफ है वो क्या रहने वाली है। तो उससे पहले हम जो स्टार्टिंग में जो मुख्य जो मुख्य परीक्षा थी उसकी जो कट ऑफ आई थी डीवी के लिए उसे हम देखेंगे। उसके बाद जो कुछ कैटेगरियों में कट ऑफ डाउन करके बुलाया गया था अभ्यर्थियों को, उसके बारे में भी बात करेंगे। फिर अभी हाल ही में जो नई कट ऑफ जारी हुई है उस पर भी बात करेंगे, क्योंकि उसी के उसी को बेस लेकर के हम फाइनल कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो कि दो मई को जो डीवी के लिए रिजल्ट आया था मुख्य परीक्षा का, तो ये उसकी स्टार्टिंग में कट ऑफ थी। आप देख सकते हो अनारक्षित, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और ईडब्ल्यूएस। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के जो आश्रित उनके और विकलांगजन का तो सारे अभ्यर्थियों को बुलाया गया था। महिला की कट ऑफ और सैन्य सैन्य वियोजित भूतपूर्व सैनिकों की कट ऑफ, ये आपकी जो दो मई को डीवी के लिए कट ऑफ जारी की गई थी मुख्य परीक्षा की, वो है। उसके बाद जो कुछ कैटेगरियों में कट ऑफ को डाउन करके अभ्यर्थियों को बुलाया गया था उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ अभी जो नई कट ऑफ आई हुई है। तो यहाँ पर जो कट ऑफ है ये आपकी इसी कट ऑफ में अब आपकी जो फाइनल कट ऑफ बनेगी तो इसी में बनने वाली है, तो इसी से ऊपर आपकी जो फाइनल कट ऑफ बनने वाली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अनारक्षित जो अनरिजर्व कैटेगरी है, अन्य पिछड़ा वर्ग, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थियों की जो कट ऑफ है वो 77 गई, सतहत्तर गई है। इससे पहले 75.75 गई थी। तो अनारक्षित, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की कट ऑफ में बढ़ोतरी हुई है। अनारक्षित, अन्य पिछड़ा वर्ग और ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी में बढ़ोतरी हुई है। बढ़ोतरी किस में नहीं हुई है, किसकी कट ऑफ कम हुई है, तो उसमें केवल और केवल आपकी एक एसटी की है, अनुसूचित अनुसूचित जनजाति की कट ऑफ है जो आपकी कम हुई है, बढ़ी नहीं है। और उसके बाद आपका जो है स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित, इसकी कट ऑफ कम हुई है। और उसके बाद यहाँ पर भूतपूर्व सैनिक, इनकी कट ऑफ कम हुई है। बाकी सभी कैटेगरियों की जो कट ऑफ है वो बढ़ी ही है इस जो नई कट ऑफ आयोग के द्वारा जारी की गई है उसमें।
यहाँ पर आप देख सकते हो कि अनुसूचित जनजाति, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी आश्रित और भूतपूर्व सैनिक, तो इनकी जो कट ऑफ डाउन करके बुलाया गया था ये वो कट ऑफ है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और महिला की जो कट ऑफ थी वो 75 कर दी गई थी, 75.50 से 75 कर दी गई थी, तो ये डाउन करके उनको बुलाया गया था। तो अब बात करने वाले हैं कि जो फाइनल कट ऑफ है वो क्या रहने वाली है सभी कैटेगरियों के लिए अलग-अलग। तो ये एक अनुमानित कट ऑफ है, संभावित कट ऑफ है, तो मेरा अनुमान है कि ये कट ऑफ यहाँ तक हो सकती है और आपका क्या अनुमान है तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। तो यहाँ पर आप अन अगर हम अनरिजर्व कैटेगरी की बात करेंगे, अनारक्षित की, तो जो 77 गई है तो इससे जो कट ऑफ आप बनने वाली है वो आपकी 80 टू 81 ये आपकी कट ऑफ रहने वाली है final cut off general category में। 80 में 80 में आपका 81 के बीच में ये जो आपकी जनरल की कट ऑफ है वो रहने वाली है अनारक्षित के लिए। उसके बाद अगर हम बात करें अनुसूचित जाति की, तो अनुसूचित जाति की जो कट ऑफ है, एससी की जो कट ऑफ है आपकी, वो ज़्यादा से ज़्यादा आपकी जो बढ़ने वाली है वो पॉइंट फाइव ही बढ़ने वाली है, 75.5 के समथिंग आपकी जो एससी की कट ऑफ है वो रहने वाली है। और अनुसूचित जनजाति की जो कट ऑफ है वो आपकी 65.25 है, तो ज़्यादा से ज़्यादा 65.50 ये भी रहने वाली है। उसके बाद अगर मैं अन्य पिछड़ा वर्ग और आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्गों की बात करूं, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की मैं बात करूं, यहाँ पर ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की, तो इनकी कट ऑफ में बहुत ही ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिलेगा। ये आपकी 79 के आसपास हो सकती है। 79 आप मान के चलिए कि 79 के आसपास ही बिल्कुल आपकी जो कट ऑफ है पॉइंट में हो सकता है, 79.5 या फिर आपका 79, ये लगभग कट ऑफ आपकी रहने वाली है ईडब्ल्यूएस और ओबीसी में। अब अगर हम बात करें उसके बाद स्वतंत्रता संग्राम सेनानी आश्रित की, तो इसमें भी आपकी जो कट ऑफ है 67.75 है, तो ये भी आपकी 67, 68 से ज़्यादा जाने वाली नहीं है। उसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं महिला की, तो महिला में आप जहाँ यहाँ पे देख रहे हो 76.25 है, तो इनकी जो कट ऑफ है वो आपकी 77 के आसपास रहने वाली है। उसके बाद अगर हम भूतपूर्व सैनिकों की बात करें तो इनकी तो कट ऑफ लगभग यही जाने वाली है 65, ज़्यादा से ज़्यादा अंतर पॉइंट फाइव अगर आ, आ सकता है तो आ सकता है, नहीं तो इन की जो है 65.5 के आसपास हो सकती है। या 66 में जिन जिन अभ्यर्थियों का है तो उनको जो है उनका फाइनल सिलेक्शन पक्का है। तो इन कैटेगरी की अगर बात करें अनारक्षित, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी, तो इनमें ज़्यादा ज़्यादा अंतर फाइनल कट ऑफ में रहने वाला नहीं है, जो मेरे अनुमान से ऐसा लग रहा है। बाकी कैटेगरी की सारी कट ऑफ मैंने आपको यहाँ पर बता दी है।
बात करते हैं जो थर्ड लिस्ट डीवी के लिए जारी हुई है पंद्रह सौ छियानवे अभ्यर्थियों की, तो यहाँ पर उनको कुछ एक दस्तावेज है जो उनको लेके जाना है। तो लेखपाल भर्ती में कागजातों के सत्यापन में आधार कार्ड भी जरूरी, तो अब आपको आधार कार्ड भी लेकर के जाना होगा। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने लेखपाल के आठ हज़ार पचासी पदों में भर्ती परीक्षा को की संशोधित उत्तर कुंजी जारी कर दी है। इसके अनुसार पंद्रह सौ जो छियानवे नए अभ्यर्थी शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं, उनके कागजातों के सत्यापन चौदह से सोलह दिसंबर तक लखनऊ स्थित आयोग के कार्यालय में होगा। तो उसकी जो विस्तृत कार्यक्रम है वो भी जारी कर दिया गया है। और आयोग के सचिव अवनीश सक्सेशन सक्सेना ने बताया है कि अभ्यर्थी सभी संबंधित दस्तावेज की मूल प्रति, छाया प्रति और फोटो के साथ उपस्थित हों और इसके साथ ही अभ्यर्थियों को आधार कार्ड भी लाना अनिवार्य है। तो आप अपना आधार कार्ड भूल कर न जाइएगा, अपना आधार कार्ड भी आप डीवी के लिए लेकर जाइएगा। तो अब बात कर लेते हैं कि पंद्रह सौ छियानवे जो अभ्यर्थी को डीवी के लिए बुलाया गया है तो क्या इनका फाइनल सिलेक्शन हो सकता है। तो जो कट ऑफ मैंने बताई है, अगर मैं ओबीसी की बात करूं, ईडब्ल्यूएस की बात करूं और जनरल कैटेगरी की बात करूं, तो इन कैटेगरियों के जो अभ्यर्थी हैं तो इन अभ्यर्थियों का मुझे नहीं लगता कि फाइनल सिलेक्शन में इनका इनका किसी भी अभ्यर्थी का होगा यहाँ पर। और बाकी कैटेगरी में आपका चांसेस हैं, और महिला में भी बात करूँ तो इन सब में आपका चांसेस मुझे कम लग रहे हैं कि आपका जो है सिलेक्शन होगा। ये सिर्फ आपको पंद्रह सौ छियानवे अभ्यर्थियों को जो बुलाया गया है, तो ये जो दो आ, जो दो प्रश्नों में उत्तरों में परिवर्तन किया गया है, एक में फुल मार्क्स और एक में जो ऑप्शन चेंज किया गया है, उसकी वजह से इतने अभ्यर्थियों को बुलाया गया है। लेकिन फाइनल सिलेक्शन की उम्मीद बहुत ही कम है इन अभ्यर्थियों की। E W S, O B C और अगर मैं जनरल कैटेगरी की बात करता हूँ, अदर कैटेगरी में चांसेस हैं, लेकिन आपको बुलाया गया है तो आपको जाना ही है और अपना आप जो है डीवी अपना करवानी है। तो जिन अभ्यर्थियों को बुलाया गया है तो वो अपनी डीवी में शामिल ज़रूर हों, जा कर के अपनी डीवी करवाएं। और जो भी आपको मैंने बता दिया दस्तावेज के आधार कार्ड आपको लेके जाना है तो आप सारे डॉक्यूमेंट के साथ आधार कार्ड भी लेकर जाइएगा। तो ये कुछ जानकारी थी जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। तो वीडियो आपको कैसा लगा, अगर पसंद आया हुआ तो लाइक करिएगा दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी वो आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।